question no.5 हम करेंगे अब 5 में given है a container shape लाएगे right circular cylinder having diameter 12 cm and height 15 cm full of ice cream तो एक right circular cylinder है ठीक है उसमें ice cream भरी है पुरी की पुरी उसका diameter 12 cm है और height 15 है the ice cream is to be filled into cones of height 12 cm and diameter 6 cm having a hemispherical shape on the top अब क्या कर रहे है container में सा ice cream विकाल के एक cone है उसमें भर रहे है cone में भी उसका जो top है हो hemisphereshape का है तो पूछ रहा है find the number of such cones which can be filled with ice cream ठीक है तो हम क्या करेंगे total जो container में ice cream है उसका total volume निकाल देंगे और फिर एक cone का जो volume है उसको उससे divide कर देंगे number of cones तब आएंगे जब हम container के volume को एक cone के volume से divide कर देंगे cone का मतलब यहाँ cone से नहीं है एक shape है जिसमें cone और hemispheres दोना है करते हैं इस problem को तो एक container हो गया इसका diameter 12 है तो इसकी radius हो जाएगी 12 वेटू 6 और इसकी height जो है वो 15 है तो volume of ice cream in container volume of ice cream in container इस पाइ हार इसको है पाइ 6 काइज गए 36 इंटो 30 काइज 36 इंटो 15 कितना होता निगाल देता है जो है को जो है को जाएगा इसमें इसके रहे अब इस cone का यह कहरा है the ice cream is to be filled into cones of height 12 cm and diameter 6 centimeter height 12 centimeter and diameter is 6 so diameter 6 है तो इसकी radius का हो जाएगी ठीक है having a hemispherical shape on the top तो यह hemispherical shape हो गया अब यह जो solid है इसका volume कैसे निकालेंगे volume of cone plus volume of hemispheres को हम निकालता है volume of solid जिसमें हम ice cream भरेंगे ठीक है ice cream पूरी यहां यहां तक भरेगी यहां तक है बूरा तो यह volume count हो जाएगा phone का और hemispheres का भी count हो जाएगा तो volume of hemispheres plus volume of cone volume of hemispheres होता है 2 by 3 by r cube r a 3 तो 3 का cube किता हो जाएगा 27 volume of cone होता है 1 by 3 by r r a 3 square h a 12 टी बन जा 3 3 9 जा 9 2 जा 18 पाई तो यहां जाएगा 18 पाई 3 का स्क्वर 9 9 डिवाइड बाई 3 3 3 इंडे 12 36 पाई ठीक है तो यह हो गया तो यह हो गया 18 पाई ब्लस 36 पाई यह हो गया 54 पाई ठीक है तो नंबर of cones निकालने के लिए हम इस volume को इससे डिवाइड कर देंगे तो यह कितने कौन बनेंगे वह जाएगा N equals to number of cones number of cones equal to N equals to divide by 54 by कि वाइज सपाइगेंशन 54 वाइजा एन आ गया है हो सकता है आपके एंसे आड़े टेक्स्ट को अगर पूरा नहीं है तो उसमें एकोल से 15 गिवन है तो वह इंकरेक्ट है यह करेक्ट आंसर यह ठीक है अब कोशिन नमबर 6 करते हैं अब कोशिन नमबर 6 करते हैं आपके इस एक कोशिन में है एक कोईन है ठीक है तो देखो कोईन जो होगा न वो भी एक तरगा सिलेंडर ही होगा और इसकी तिकनेश बहुत कम होगी इतनी होगी तिकनेश इसका डियमेटर है 1.75 तो इसकी रेडियस हो जाएगी 1.75 का हाफ और तिकनेश 2 mm है मतब 2 mm इसकी मोटाई है यह चीज़ है तो यह इसकी आइट होगी तो हाइट होगी 2 mm और मिलीमेटर को सेंटीमेटर में बदलने के लिए यह सेंटीमेटर में तो हमें पता है 1 mm एकवस तो 10 cm तो 1 cm एकवस तो 1 cm एकवस तो 10 mm एकवस तो 1 mm एकवस तो 1 by 10 cm एकवस तो दाइमेंशन 5.5 इंटू 10 इंटू 3.5 तो यह मैट हो रहा है और एक क्यूबोइट बन रहा है इसकी डाइमेंशन दीविए 5.5 इसकी लेंट होगे ब्रेथ दीविए इसकी 10 और हाइट इसकी दीविए 3.5 तो इसमें कितने कॉइन ऐसे लगेंगे तो हमें इस क्यूबोइट का वॉल्यम निकाल लेते हैं वॉल्यम और क्यूबोइट इसको आज़रिटीद रखते हैं वॉल्यम और वन कोई यह कोईन है यह सिलेंडर है वॉल्यम और वन कोईन इस क्योंकि यह सिलेंडर है तो जागा पाई आर स्क्वेर है एच जिरो पॉइंट तो नमबर ऑफ पॉइंस निकालने हैं तो टोटल क्यूबोइट के वॉल्यम में हम एक कोईन से डिवाइट कर देंगे एक कोईन के वॉल्यम से तो वह जाएगा वॉल्यम और और क्योंकित्वीड तो टिवाइए वालेब मालोड जाए तो टोंकियू Aristाइग काई टिवाइंट निकाल्या का nya यह सिर्गा तो मुझकी ल काई पर इतनी कीद भी किए यह 2 x 2 4 यह उपर चला जाएगा, numerator में आगया 4, इस point गोट आया, यहां 10 लगाया, ठीक है, यह 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 हो गया, सब पाय की वल्यू के लें है, 22 x 7, तो 22 x 7 उपर चला गया, अब यह point गटा, उपर 100 आगया, यह point गटा, उपर 100 आगया, मदब 10,000 हो गया, अब 7 की टेबल, 7 बन्जा 7, 7 2 जा 14, 3 बजी गया, 17 में से 14 गया, 3, 35, 7 5 जा 35, 25 बन्जा 25, 25, 4 जा 100 और यह 0, अच्छा और के बचा, 5 की टेबल से गट रहा है, इस point को अगर अठाते हैं, उदर 10 आजाएगा, 5, 11 जा, और यह 5 से cancel out हो रहा है, 5, 3 जा 15, तो जा 5, 5 जा 25, ठीक है, 35 आगया, यह 3.5 कट गया, यह 10 आगया, यह 3.5 इससे कट गया, अच्छा 11 मन जा 11, 11 टू जा 22 हो गया, यह 10 इससे कट गया, अच्छा 11, और क्या बच गया, यह 2 इसससे कट गया, क्या बचा यहाँ, कुछ नहीए, यहाँ, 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 यह यहाँ, 10, 10, 10, और का है यह 10 से गड़ गया और कुछ बजगा गया 400 बजगा तो आंसर क्या हो गया हमरे पास 400 हमको 400 ऐसे कॉइन चीए ताकि हम ऐसा एक कि वोईट बना सके हम यह चाते हैं कि हर स्टुडेंट तक यह वीडियो पहुचे कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए धन्याबाद